इंडिया गठबंधन में शामिल दलों के बीच सीट शेयरिंग पर सहमति नहीं बनी है, जो कि सबसे बड़ी चुनौती भी है। इस बीच एनसीपी चीफ शरद पवार ने चुनाव लड़ने का ऐसा फॉर्मूला तैयार कर लिया है, जिससे 2024 में बीजेपी की दिक्कत बढ़ सकती है। साथ ही पवार ने बीजेपी को एक रोचक सलाह भी दे दी है। क्या है पूरी खबर, देखते हैं ये रिपोर्ट।
2024 लोकसभा चुनाव से पहले इस साल होने वाले विधानसभा चुनाव इंडिया गठबंधन को और मजबूत कर सकते हैं। पाँच राज्यों के विधानसभा चुनाव इंडिया गठबंधन के लिए कई मायनों में काफी खास हैं। इस बीच शरद पवार ने इंडिया गठबंधन के दलों के लिए सीट शेयरिंग का फार्मूला तैयार कर लिया है। खबरों की माने तो एनसीपी चीफ शरद पवार ने विधानसभा चुनाव में एक दूसरे के खिलाफ और लोकसभा में सात चुनाव लड़ने का फार्मूला तैयार किया है। उन्होंने तर्क दिया है कि इससे सीट बंटवारे को लेकर जारी मतभेदों को दूर किया जा सकता है। पार्टियों को तोड़ने का आरोप लगाते हुए उन्होंने बीजेपी पर कटाक्ष भी किया। उन्होंने कहा कि बीजेपी को अपना चुनाव चिन्ह कमल से बदलकर वॉशिंग मशीन कर लेना चाहिए। एनसीपी की कार्य समिति की बैठक में शरद पवार ने पार्टी कार्यकर्ताओं को आश्वासन दिया कि चुनाव चिन्ह बदलने से लोगों के दिल नहीं बदलते हैं। उन्होंने कहा कि वो अब तक पाँच सिंबल पर चुनाव लड़े हैं और हर बार जीत हासिल की है। पार्टी कार्यकर्ताओं को यह संदेश ऐसे समय में दिया गया है जब चुनाव आयोग आज एनसीपी के दोनों गुटों की याचिकाओं पर सुनवाई करेगा। अपने राजनीतिक सफर के बारे में बात करते हुए शरद पवार ने कहा, मैंने सबसे पहले जुए वाले बैलों की जोड़ी के चुनाव चिन्ह पर चुनाव लड़ा, फिर चरखे पर, गाय और बछड़े पर, हाथ और आखिर में एनसीपी के घड़ी के चुनाव चिन्ह पर चुनाव लड़ा। हर समय लोगों ने मुझे अपना आशीर्वाद दिया। इस देश में आम जनता काफी समझदार है, इसलिए हमें चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। चुनाव चिन्ह बदलने से लोगों के दिल नहीं बदलते हैं। शरद पवार ने आगे कहा कि देश का मूड बदल रहा है। उन्होंने कहा कि अगर कोई भारत के मानचित्र को देखे तो ये साफ हो जाएगा कि बीजेपी ने कितने राज्यों में चुनाव के जरिए जीत हासिल की और कितने में पार्टियों को तोड़कर। शरद पवार ने कहा, भारत के लोग बीजेपी की इस प्रतिशोधी राजनीति को स्वीकार नहीं करेंगे। हम इंडिया गठबंधन के माध्यम से एक विकल्प देने की कोशिश कर रहे हैं। हालाँकि कुछ मतभेद हैं। उदाहरण के लिए पश्चिम बंगाल में तृणमूल कांग्रेस और कांग्रेस और तृणमूल कांग्रेस और वामपंथियों के बीच। इसलिए हम जो कह रहे हैं वो व्यापक भलाई के लिए है। लोकसभा चुनाव एक साथ लड़ना है, बाद में आप विधानसभा चुनाव अलग-अलग लड़ सकते हैं। शरद पवार के इस फार्मूले पर अगर इंडिया गठबंधन के दलों में सहमति बनती है तो इससे 2024 में बीजेपी के लिए दिल्ली की सत्ता तक पहुँचना काफी मुश्किल हो जाएगा। ऐसे में बीजेपी की हार तय है। DB Live की रिपोर्ट।